हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, लाजवाब होंगे और सभी लोगों का पेपर अच्छा गया होगा। अगर हम बात करें सेकंड पेपर की CTET के, तो थोड़ा सा लेवल टफ आया था, वो भी साइंस का। अगर एस की बात करें तो सामान्य लेवल था। अगर साइंस की बात की जाए तो साइंस का पेपर जो है काफ़ी टफ देखने को मिला था और जिसमें हो सकता है कि रिजल्ट भी काफ़ी कम आए। ऐसे ऐसे क्वेश्चन हमें देखने को मिले हैं जो कि काफ़ी टफ रहे हैं और बहुत ही कम स्टूडेंट पूरा का पूरा पेपर कर पाए हैं सही से, क्योंकि निगेटिव मार्किंग होती नहीं है, इसीलिए पूरा का पूरा पेपर तो सब करके आते हैं, बट जो इसके आंसर होते हैं वो काफ़ी गलत होते हैं। तो अब यहाँ पर सभी लोगों को इंतज़ार है ऑफिशियल आंसर की का। लोग मिलान करना चाहते हैं ऑफिशियल आंसर की से, तो ये आपको देखने को मिलने वाली है 21 से 25 या 26 जुलाई के बीच में। ऑफिशियल जो आंसर की है आपको 25 से 25 या 26 जुलाई तक देखने को मिल जाएगी और 20 से पहले आएगी नहीं। उसके बाद में जो है आप लोग इसमें ऑब्जेक्शन कर सकते हैं अगर आपका कोई क्वेश्चन सही है और आंसर गलत आ रहा है। और रिजल्ट कैसा रहेगा तो अभी हम लोग बात कर ही चुके हैं कि CTET का जो सेकंड पेपर था साइंस और मैथ वाला, वो थोड़ा सा हार्ड आया था, तो उनका रिजल्ट पिछली बार भी काफ़ी कम रहा था और इस बार भी कम रहने की उम्मीद लग रही है क्योंकि अच्छा नहीं गया है पेपर। अगर हम आंसर की की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आंसर की अभी तक यहाँ पे देखिए आप लोग CTET की तरफ से कोई भी ऐसा कुछ नहीं दिया गया है नोटिफिकेशन में। आज की है ये स्क्रीनशॉट हमने लगा रखी है, इसमें कुछ नहीं दिया गया नोटिफिकेशन कब आएगी, क्योंकि अगर यहाँ पर देना होता तो अब तक दे दिए होते पब्लिक नोटिस में यहाँ पर। तो आप लोग यहाँ पे समझ ही गए होंगे कि इतनी जल्दी नहीं आने वाली है अभी यहाँ पर आंसर की। अब हम बात करते हैं कि CTET में भी कहीं कहीं पर आपका पेपर जो है लीक हुआ है। लीक होने का मतलब ये नहीं है कि फैल गया है, ऐसा नहीं हुआ था, आपकी जगह पर किसी दूसरे को बिठाया गया है। तो इस प्रकार से मुन्ना कई सारे लोग इस, इस प्रकार से पकड़े गए हैं जो किसी दूसरे की जगह पर पेपर देने के लिए बैठे थे। तो उसमें कई सारी महिलाएं भी शामिल हैं और बच्चे यानी कि पुरुष भी शामिल हैं और इनके साथ अब जो भी कोई कानून बन चुका है अगर उसके अंतर्गत ये लोग आते होंगे तो इनको सज़ा मिलने वाली है। अब हम बात करते हैं कि जो आपके 2-3 नंबर बढ़ने की उम्मीद लग रही है कि जिनके 82 नंबर या 90 नंबर से कम आ रहे हैं वो पास हो पाएंगे या फिर नहीं हो पाएंगे, चिंता करें या फिर ना करें, 2-3 नंबर बढ़ने की उम्मीद है तो किस प्रकार से वो नंबर बढ़ सकते हैं, इस चीज़ पे हम लोग अब बात करने वाले हैं। तो आप लोग देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन आपके सामने है, लिखा है छात्रों के विविध समूह को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सांस्कृतिक रूप से उत्तरदायी शिक्षण का सही वर्णन करता है। ये जो क्वेश्चन है इसका नंबर आप लोगों को मिल सकता है। इसमें दिया था सुविचारित, अनुकूलित, विभेदित और मानकीकृत। कई लोगों ने इसका ये मतलब कि 4 भी किया है, दूसरा और तीसरा सही किया है, कई लोगों ने 2 भी किया है। कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, हो सकता है इसका जो आंसर की में आए इसमें आपका सही निकल जाए, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने इसका जो है 3 वाला किया है। 3 में क्या है, पहला और चौथा इसमें सही दिख रहा है, लेकिन इसका जो आंसर है वो काफ़ी कंफ्यूजिंग है, सही सही कोई भी नहीं बता पा रहा है, तो आप लोगों को इसका 1 नंबर मिल सकता है। और एक और क्वेश्चन इसी प्रकार का था कंफ्यूजिंग, वो है भावनाओं, व्यक्तित्व और सामाजिक संबंधों में परिवर्तन और स्थिरता किस विकास में शामिल है? क्या वो मनो सामाजिक विकास है, संज्ञानात्मक विकास है, व्यक्तित्व विकास है या फिर भावनात्मक विकास है? तो ये भी काफ़ी मतलब कि ऐसा क्वेश्चन था ये कि जिसमें हमें इन चारों में सेलेक्ट करने में काफ़ी दिक्कत आ रही थी, क्योंकि संज्ञानात्मक विकास है नहीं, व्यक्तित्व का विकास कई लोगों ने इसको कर दिया है, कई लोगों ने मनोसामाजिक विकास, कई लोगों ने भावनात्मक विकास किया है। तो हो सकता है कि आपका जो आंसर कि आप लोग मिला रहे हैं यूट्यूब से, उसमें किसी ने यूट्यूब चैनल ने इसमें थ्री कर दिया हो, किसी ने फर्स्ट किया और हो सकता है कि आपने फोर किया हो तो आपको लग रहा हो कि हमारा गलत है, तो आपके एटी वन नंबर आ रहे हों और आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपको एटी टू नंबर चाहिए, तो हो सकता है कि आपके एक या दो नंबर बढ़ जाएं इस मेथड से। बाकी अगर हम बात करते हैं तो कई सारे नंबरों का अंतर आता है। हमने पिछले कई एग्जाम इस प्रकार से देख लिए हैं कि जिनमें सीटेट की जब भी ऑफिशियल आंसर की आती है जिसमें चार से पाँच नंबरों का अंतर हो जाता है जो आपकी यूट्यूब की आंसर की होती है उसमें और जो ऑफिशियल आंसर की आती है उसमें। बढ़ने की उम्मीद तो काफ़ी कम ही रहती है, क्योंकि जो यूट्यूब पर है वो संभावनाओं के आधार पर कई सारे आंसर हमारे सही कर दिए जाते हैं, लेकिन जब ऑफिशियल आंसर की आती है तो उसमें कई सारे नंबर कट जाते हैं। लेकिन जो इस प्रकार के क्वेश्चन होते हैं कन्फ्यूजिंग वाले, इनके नंबर हमेशा बढ़ते बढ़ जाते हैं अधिकतर, क्योंकि हम लोग ऐसे कन्फ्यूजन में कहीं ए करके आते हैं, कहीं बी, कहीं सी, कहीं डी, इस प्रकार के क्वेश्चन जो हैं वो लोग तुक्का तुक्का में ही अधिकतर लोगों के सही निकलते हैं। हो सकता है कि आपके दो से तीन नंबर बढ़ें। अब बात है नॉर्मलाइजेशन की, तो नॉर्मलाइजेशन होगा या फिर नहीं होगा। नॉर्मलाइजेशन जब किया जाता है जब आपका एग्ज़ाम एक शिफ्ट से ज़्यादा में होता है, यानी कि दो शिफ्टें हों, तीन हो, चार हो, पाँच हो, दस हो, बीस हो, तब होता है नॉर्मलाइजेशन। एक शिफ्ट में कोई नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया नहीं लाई जाती है, क्योंकि जो पेपर आपको मिला है वो पेपर सभी लोगों को मिला है जितने भी लोगों ने सीटेट का एग्ज़ाम दिया है। तो इसमें नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया बिल्कुल भी नहीं लाई जाएगी, क्योंकि आप लोग इसमें काफ़ी कंफ्यूज हो रहे हैं कि कैसे नंबर घट सकते हैं, बढ़ जाएंगे, नॉर्मलाइजेशन में क्या होगा, तो होगा ही नहीं, क्योंकि जब भी एग्ज़ाम एक से ज़्यादा शिफ्टों में होता है तब इस चीज़ का प्रयोग किया जाता है, एक पेपर में ये चीज़ नहीं की जाती है। एक क्वेश्चन और आ रहा है कि रिजल्ट कब तक आएगा, तो रिजल्ट आपका अगस्त में देखने को मिल सकता है। पहले आंसर की आएगी, फिर आप लोग उसके ऑब्जेक्शन करेंगे कि हमारा ये आंसर सही इसमें गलत दिख रहा है, ये वो। इसके होने के बाद में पंद्रह दिन के बाद में रिजल्ट आपका आ जाएगा, तो आपको अगस्त में रिजल्ट देखने को मिल सकता है। और इसके बाद में अगला सीटेट की जो नोटिफिकेशन है वो भी आपको अगस्त, लास्ट अगस्त या फिर सितंबर में देखने को मिल सकती है, जो कि आपका दिसंबर या जनवरी में एग्ज़ाम होगा अगला सीटेट का। तो आप लोग, जो लोग जिनको ये लग रहा है कि जो लोग अपने नब्बे नंबर या फिर उससे ज़्यादा नंबर ला रहे हैं वो तो ठीक है, और जो अभी तक पास नहीं कर पा रहे हैं वो लोग दोबारा से अपनी तैयारी करनी स्टार्ट कर दें, क्योंकि सीटेट का एग्ज़ाम धीरे धीरे टफ होता जा रहा है। और क्वेश्चन बन रहा है कि सिलेबस चेंज होगा या फिर नहीं होगा, तो सिलेबस का अभी तक कोई ऑफिशियल तो नहीं आया है, लेकिन कई सारे लोग ऐसा बता रहे हैं कि थोड़ा बहुत हो सकता है कि चेंज हो जाए, लेकिन आप लोगों को अभी यही सिलेबस पढ़ना है जब तक हमें कोई चीज़ ऑफिशियल रूप से ना पता चल जाए तब तक।
तो उम्मीद है आप लोगों को ये जानकारी समझ में आ गई होगी कि रिजल्ट कब आएगा और आंसर की कब आएगी और नॉर्मलाइजेशन होगा कि नहीं होगा, अगला सीटेट कब होगा, इन सारे चीज़ों के सवाल मतलब जो आपके थे उनके आंसर आपको मिल गए होंगे। और 102 नंबर आपके बढ़ भी सकते हैं। ये जो भी हम लोगों ने अब क्वेश्चन देखे हैं इनके अंतर्गत अगर आपके सही ऑप्शन टिक हुए होंगे तो। बाकी नॉर्मलाइजेशन नहीं होना है। अगर आप लोग सोचें नॉर्मलाइजेशन में घटेंगे बढ़ेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। चलिए, जब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा, जब तक आपकी आंसर की नहीं आती है, और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद, बाय बाय।